दोस्तों, ज्यादा टाइम नहीं हुआ है इस बात को, इस मामले को ज्यादा समय बीता नहीं है। आपको याद होगा लोकसभा सत्र के दौरान या कह लीजिए संसद सत्र के दौरान हमला हुआ था संसद के ऊपर, आपको याद होगा, ज्यादा समय नहीं बीता दोस्तों। नाम किसका सामने आया था? नाम सामने आया था भारतीय जनता पार्टी के एक सांसद का, जिन्होंने जिन घुसपैठियों ने हमला किया उनको पास इशू किए थे। अब ये जो हमला था इसमें जिस सांसद का नाम सामने आया दोस्तों, उस सांसद के चर्चा मैं अभी क्यों कर रही हूं ये आप सोच में पड़ गए होंगे। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी कि जहां देश भर में भारतीय जनता पार्टी जगह जगह राम मंदिर, अयोध्या में राम मंदिर बनने को लेकर अनुष्ठान करवा रही है, हवन करवा रही है, कार्यक्रम करवा रही है, भंडारा करवा रही है दोस्तों, वहीं दूसरी तरफ एक अनुष्ठान में शामिल होने के लिए भाजपा सांसद, वही भाजपा सांसद पहुंचे थे जहां से ग्रामीणों ने उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया। भाजपा सांसद को भगा दिया गया दोस्तों, धक्के मारकर भगाया गया है और गांव के लोगों ने भगाया है। किससे भगाया है? राम मंदिर जो बन रहा था उसको लेकर अनुष्ठान रखवाया गया था और वो जो सांसद थे वो उसमें शामिल होने गए थे, जहां से उनको कहा गया कि आप सिर्फ और सिर्फ चुनावी समय में आते हैं, इसके अलावा कभी तो दिखाई देते नहीं है, इसलिए आपका यहां पर आना बिल्कुल मना है, निकल जाइए आप यहां से। और उनको निकाल दिया गया। जिस तरह विरोध हुआ वो खुद अपने समर्थकों के साथ बाहर की तरफ निकले दोस्तों और वहां से चलते बने। सांसद कौन है नाम बताऊंगी, हालांकि आपको याद होगा मैं उम्मीद करती हूं, मगर याद नहीं होगा तो सांसद का नाम आपको बताऊंगी, वीडियो दिखाने की कोशिश आपको करूंगी, इसी के साथ साथ पूरी जानकारी क्या है मामले की ये भी आपको दूंगी दोस्तों। आखिर तक मेरे साथ जरूर बने रहिएगा। नमस्कार, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the Kantap. दोस्तों, प्रताप सिम्हा का नाम तो आपने सुना ही होगा, भारतीय जनता पार्टी के कर्नाटक के मैसूरू से सांसद हैं। ये साहब जो है, इनका नाम सामने आया था उन लोगों को पास इशू करने में जिन्होंने संसद पर हमला किया था। उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई। हालांकि ये भी बताया गया कि वो जो युवा थे जिन्होंने हमला किया वो बेरोजगार थे और उनके पास अपनी बात पहुंचाने का कोई और तरीका नहीं था, इसलिए उन्होंने हमला कर दिया। ऐसी बहुत सी बातें कही गई दोस्तों, मगर कुल मिलाकर यही कहा जा रहा था उस वक्त कि संसद पर हमला गंभीर है और इसका जो जवाब है वो दिया जाना चाहिए। बहुत हंगामा भी हुआ था, उसमें प्रताप सिम्हा का नाम सामने आया था। बाद में कहा गया कि प्रताप सिम्हा से स्पीकर साहब ने बुलाकर पूछताछ की है और प्रताप सिम्हा ने कहा कि मैंने पास इशू करने के अलावा कुछ भी नहीं देखा, कुछ भी नहीं किया, तो इसलिए मेरी इसमें कोई गलती नहीं है, मुझे क्षमा किया जाए। अब जाहिर सी बात है, देखिए नाम तो गंदा हो गया, नाम की जो छवि थी दोस्तों वो तो खराब हो गई।
अब यही छवि लेकर साहब गए थे राम मंदिर हवन जो किया जा रहा था, राम मंदिर के लिए जो अनुष्ठान किया जा रहा था उसमें शामिल होने के लिए, वहां से इनको भगाया गया है और बहुत बुरी तरीके से भगाया गया है। वीडियो का छोटा सा क्लिप आपको पहले तो दिखाती हूँ, उसके बाद पूरा मामला क्या है बताऊंगी आपको दोस्तों। ये वीडियो देखिए आप। तो जैसा आपने वीडियो में देखा, वीडियो में आपको कुछ लोग भाजपा सांसद को जिन्होंने भगवा पट्टा पहना हुआ था गले में, उनको भगाया है और बहुत बुरी तरीके से भगाया है। ये आपने देखा होगा, नारेबाजी हो रही थी उस वक्त। नारेबाजी के साथ साथ उनको कह दिया गया कि भाई आप तो चुनाव के वक्त में आते हैं, वैसे तो आप यहाँ दिखाई नहीं देते हैं, अभी क्योंकि चुनाव है 2024 में इसलिए आप आए हैं। और ये तो सांसद है दोस्तों, जाहिर सी बात है अपनी क्षेत्र की जनता जहां से चुनकर आए हैं वहां वोट तो मांगने के लिए जाएंगे। लेकिन अभी हो सकता है ये वोट मांगने ना गए हो, मगर फिर भी जनता ने परख लिया, कह दिया कि भाई वोट मांगने ही आए होंगे आप, क्योंकि जब चुनाव होता है तभी दिखते हैं, वैसे तो ईद का चांद बन जाते हैं आप। अमोक नाम के यूजर ने लिखा है ये वीडियो शेयर करते हुए कि BJP MP Pratap Simha was sent back by villagers from temple in Mysuru as people alleged him of being anti Dalit. He had to go back after protest. The media will not show you this as it won't suit propaganda. यानी मीडिया के जितने भी लोग हैं दोस्तों वही दिखाते हुए आपको नजर नहीं आ रहे हैं। जाहिर सी बात है मीडिया ऐसी खबरें क्यों ही दिखाएगा। इस वक्त राम मंदिर का निर्माण देखिए हो रहा है, प्राण प्रतिष्ठा संपन्न हो चुकी है, मोदी जी की पूरे दिन लाइव टेलीकास्टिंग हो रही है, बीजेपी के नेताओं की लाइव टेलीकास्टिंग हो रही है, तमाम जितने बड़े बड़े सेलिब्रिटीज हैं उनको बुलाया गया है अयोध्या में। तो अयोध्या में जहां रंगमंच सजाया गया है, जहां सारे मीडिया वाले पहुंचे हुए हैं, उनके कैमरे पर ऐसी खबरें कहां देखने को मिलेगी, जहां पूरी दुनिया में ऐसे चैनल्स की तरफ से दोस्तों लगातार हमारे देश की सत्ताधीन पार्टी का गुणगान गाया जा रहा है, वहां ये थोड़ी ना बताया जाएगा कि सत्ताधीन पार्टी के सांसद को, जी हां सांसद को धक्के मारकर बाहर निकाला गया। और ऐसा तो नहीं है कि किसी और ने बाहर निकाला, ग्रामीण है ये, गांव वाले थे। कर्नाटक का मामला है दोस्तों। कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार है बेशक, लेकिन भाजपा अपने अपने जितने भी कार्यक्रम है वो आयोजित कर रही थी और गांव वालों ने अलग से कार्यक्रम आयोजित किया था। ये साहब अचानक वहां पहुंच जाते हैं, इनको एंटी दलित बताया गया, कहा कि भाई आप दलितों के खिलाफ है, दलितों के आप विरोध में है, इसलिए आपका इसमें शामिल होना ये बिल्कुल सही नहीं होगा। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त मैं दोस्तों आपको एक खबर भी दिखा रही हूं इससे जुड़ी, जो क्या कहती है ध्यान से देखिए, सुनिएगा, ताकि आपको पूरा मामला क्या है वो डिटेल में समझ में आ पाए, क्योंकि बहुत से लोग इस वीडियो को शेयर करने के साथ बहुत से दावे करेंगे, लेकिन आपको पूरी जानकारी जो है पता होनी चाहिए। इंडियन एक्सप्रेस की खबर है, लिखा है कि angry villagers ask Pratap Simha to leave as he arrived at the spot where the villagers held the event related to the Ram Mandir Pran Pratishtha. Pran Pratishtha से जुड़ा ये पूरा इवेंट था और इसमें वो अचानक से पहुंच गए थे, जिनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया था। The stone block had come from the land of a Dalit farmer Ramdas, who has also donated land to build a Ram temple in the village, and the foundation ceremony was held on Monday. यानी ये साफ सीधे तौर पर बता रहे हैं कि इस बात की खुशी जताई गई थी कि जिन्होंने राम मंदिर में लगी जो मूर्ति है दोस्तों, जिन्होंने बनाई है, वो उसी गांव के रहने वाले हैं और उस गांव के लोगों ने उस पूरे पल को बहुत जोरों शोरों से मनाया। इस दौरान भारतीय जनता पार्टी के सांसद जी पहुंच जाते हैं, मुंह की खा के वापस लौटते हैं, क्योंकि जनता इनको वहां पर रुकने नहीं देती। तो ये हाल है BJP सांसदों का। ऐसा नहीं है दोस्तों कि जनता सिर्फ ये याद रखेगी कि भाई आपने राम मंदिर का निर्माण आपके कार्यकाल में हुआ है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ जनता यही याद रखेगी कि भाई आपने देश में सनातन का परचम लहराया है। जनता सब याद रखती है। अगर वो ये याद रख रही है कि आपके कार्यकाल में राम मंदिर बना है, तो वो ये भी याद रखेगी कि आपके कार्यकाल में विकास हुआ है कि नहीं। तो ये सोचना कि 2024 चुनाव में सिर्फ और सिर्फ राम मंदिर के मुद्दे पर वोट मिल जाएगा, शायद ये बहुत बड़ी गलतफहमी होगी दोस्तों। और इसका एकमात्र उदाहरण जो है ये पूरी खबर है, जिसको देखकर समझ में आ सकता है आपको कि आगे क्या होने वाला है, 2024 में क्या क्या होने वाला है, खासकर दक्षिण के राज्यों में क्या होने वाला है। दक्षिण के राज्यों में वैसे ही भारतीय जनता पार्टी का डब्बा गोल है। अगर आप लगातार मैं आंकड़ों पर थोड़ी बात करूं तो आप पहले देखिए कर्नाटक गया हाथ से, फिर तेलंगाना गया हाथ से, तमिलनाडु की बात करेंगे तो तमिलनाडु में गठबंधन की सरकार थी, गठबंधन में इतनी दो फाड़ हुई कि समझिए टूटने की कगार पर है, टूट ही गया लगभग समझिए। आंध्र प्रदेश में कुछ ऐसी हालत नजर आ रही है, बाकी के कुछ क्षेत्रों में, दक्षिणी क्षेत्रों में भी कुछ ऐसा ही नजर आ रहा है। तो फिर कहां से आप समझ रहे हैं कि दक्षिण में आप पैर पसार पाएंगे, और वो भी ऐसी तस्वीर सामने आने के बाद। दोस्तों इस तस्वीर पर आपका क्या सोचना है, इस वीडियो पर आपका क्या सोचना है, खबर पर आपका क्या सोचना है, अपनी राय हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।